Naughty Dog की classic Crash Bandicoot video games के बाद जितनी भी सारी games आई हैं Crash की under Activision, वो उतनी मज़े के नहीं थी and they weren't even close to what we got back in the days of PlayStation 1. वो जो Crash Bandicoot की original games थी, उनका level ही और था, they were great. Also, running franchise को continue करना कुई असान बात नहीं, especially नए developers को जब यह task दिया जाता है, तो it's a big big responsibility. और ऐसे मौकर बहुत सारे developers fail भी हो चुके में बुरी तरह से, इंतहाई फजूल गेम्स बनाके बहुत प्यारी franchises को बहुत से developing teams ने खराब भी किया, for example, Tony Hawk Pro Skater, WWE and the list goes on. लेकिन Crash Bandicoot के case में सीम बहुत ही मज़े का है, Toys Rope operated a wonderful job, I had a blast playing it, तो सीम सारा good ने. Welcome back to the 2-Sweet Show, मैं हूँ आपका host Bantoo Cage, आज review लेके हूँ Crash Bandicoot 4 It's About Time का, ये वीडियो sponsor किये Sky Games ने, they provided me the game, ताके मैं खेल लूँ, आप लोगों के लिए review लाँ, we get to have fun, so without further ado, let's kick things off. As always, हम स्टोरी मोट से स्थार्ट करते हैं, गेम उपन उती है, लॉंग टाइम क्लासिक Crash विलन्स, नियो कोडिक्स और डॉक्टर निफूरस ट्रूपी से, Crash से हारने के बाद ये दोनों प्लैन करते हैं, टोटल कंट्रोल का और मास्क उका उका इनके लिए प्ती पूरी जान लगा कि ऐसा रिफ्ट खोल देता है, जिसके साथ डिफरेंट डिमेंशिन्स में जाये जा सकता है, पूरी मल्डिवर्स पे कंट्रोल रखना अब इन दोनों का प्लैन है, एन एस प्लैन को कंप्लीट होने से रोकना है, गेम शिफ्ट करती है, अपना फोकस क्रैश बेंडिक तो बेसिकली इन शॉर्ट, नियो काट्रिक्स के प्लैन्स को रोकने के लिए क्रैश ने जाना है हर डिमेंशिन में, और वहाँ से लेना एक कौन्टम मास्क जो देगा, उसे सुपर पावर्स तू स्टॉप आल दे मैडनेस कोईंग ओन, क्रैश 4 पूरी गेम की मेन हाईलेट ये चार कौन्टम मास्क जिन पर सब कुछ रिवॉल्व करता है, ये निया कौनसेप्ट है, बहुत ही मजएका है, और पूरी गेम में हर लेवल को, हर वर्ल्ड को ये फ्रेश रखता है, और पूरे स्टोरी इंगल को गेम प्ले के अंदर इंप्लिमेंट किया है, वैस कितनी मजए की कॉंट्रिबूशन है, इस टू मच फन, क्रैश 4 में बहुत से प्यारे हाई क्वालिटी कट सीन आते हैं, जो मोस्टी कॉमेडिक स्टाइल में है, हूमरेस है, टिपकल क्रैश टाइल में, क्रैश अपनी गूफी हरकते कर रहा होता है, मजाख कर रहा होता है, ये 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 गेम क्रैश के क्लासिक एसेंस पर चलती है, एक्जैक्ली वैसे ही जैसे हमारी फेवर्ट गेम्स होती थी सिंस दे प्लेस्टेशन देस, not the crappy Activision games, but the good old classic ones, so the game pretty much is classic Crash Bandicoot, लेकिन बहुत से नही नई अडिशन के साथ, और वो भी ऐसी चीज़ें जो perfectly fit करती है क्रैश की फ् बाद आया है, और जितना कुछ भी ऐस गेम में, वो देख के पता चलता है क्रेंट टाइम के साब से, they went all out and done a great great job, it's like the perfect upgrade and continuation of Crash, boxes को तोड़ना, वुंपा फ्रूट्स कठे करना, crazy platforming से गुज़रना, traps और enemies को avoid करना, everything is there and of course boss fights भी है, gameplay शुरू में आपको दो options देता है, retro mode क इधर lives matter करती है, वुंपा fruits collect करने से, you get lives, और अगर आप बार बार fail करें, तो eventually level को शूरू से start करना बढ़ता है, while modern mode में कोई life system नहीं, और आप जितनी दफा भी एक level में fail करें, आपको बार बार चेक पॉइंट से ही start मिलता है, मैंने retro system से भी खेला है, क्योंकि वो जो thrill हो अब जब Crash Bandicoot jump लेता है, तो नीचे एक shadow indicator दिया गया है, जो आपको बताता है कि Crash land किदर करेगा, और ये जो subtle सा change है एक proper game changer है, अगर imagine अगर कभी back in the days में हमें ये मिला होता, तो कितने जाले मना levels हमें बेतर लगने लगते, because this is a very big help, और इसको game changer में किसी वज़ा से क्या र the top है और मुश्किल, the game can get pretty unforgiving at times, ऐसे platforms हैं जो कुछ seconds के बाद गिर जाते हैं, ropes पे hang करना, उनसे swing लेना, boxes जिन पर jump करने से मजीद और boxes आ जाते हैं, वो green वाला खतरनाक, nitros जीसे सब की भटती है, time crates, bonus levels and lastly boss fights, इतनी fun है, boss fights बास दवा सिंपल भी हैं, लेकिन जो एक rush होता जाना, उसे बहुत-बहुत कुछ हो जाता है, इस game पे अंदर, here are some of the boss fights on your screen, जो के इंतहाई creative है, there is so much of thought put into these levels, आपको खेल के पता चलता है, doctor engine जो आपका villain है, वो एक robot में बैट के drums बुजा रहा होता है, amplifier से waves निकल नहीं होती है, फिर ये sea creature, इसके tentacles को हमने avoid करना होता है हाडना होता है, way too much fun, जो चीज इस specific part को पिछली game से separate करती है, और एक नई पचान देती है, वो है नए gameplay edition, यहाँ पे हमारे पास 4 quantum masks हैं, which I mentioned before in the story tab, और हर एक mask इन में हमें special ability देता है, और ये क्या मज़दार twist है, मैं कहतना हुआ, लैनी लोली mask phasing की ability लाता है, जिदर एक button के press से हम invisible चीज़ों को platforms में बदल सकते हैं, और बास दफार jumping sequences के दुरान phasing को time करना, jump buttons के साथ phasing करना, वो क्या moments आते हैं, आपको full on focus रखना पड़ता है, अपने हर movement पे, अपने हर step पे, Aquana I believe I am saying is name right, हमें dark matter देता है, जिससे हम लंबे लंबे distances को cover करते हैं, in a way हम उड़ gameplay is wall running, जो futuristic levels में हमें करने को मिलती है, फिर while wall running हमने crates को तोड़ना होता है, obstacles को avoid करना होता है, वो एक अलागी fun है, फिर sliding भी डालीगी ये crash में, then there is rope swinging, और ये सारी चीज़े already इतने खमाल platforming sequences को मजीद और आला कर देती हैं, like it adds up more layers of fun and depth to your entire experience, तो इससे सारा gameplay भी fresh रहता है आप बोर नहीं होते, also एक mask जिससे आप time को slow कर सकते हैं, फिर एक mask है जिससे आप चीज़ों को freeze कर सकते हैं, तो मैं बाकी चीज़े नहीं आपको बताना चाहूँगा, उससे आपका experience spoil हो जागा, but this is just to let you know, how much of a fun game this is, also flashback tapes भी हैं, जो हमें area to area मिलती हैं, जिन से हमें एक retro style इंतहाई challenging levels में चले जाते हैं, also this is a time jump, back in the day जब Crash Neo Cortex का test subject होता था, ये उस style में हम खेलते हैं, और ये भी बहुत मज़ेगी edition है, also जितने भी हमारे पास base levels हैं गेम के अंदर, उन सबका inverted mode भी शामिल है, which is a very good, a new edition, ये game में replayability डालती है, और इसमें basically क्या होता है, कि limitations नहीं है, फिर ट्वाना जो के Crash का love interest होती है, उसके भी अपने levels है, ट्वाना एक rad सा character है, जिसके पास grappling होती है, उसका gameplay भी बड़े मज़ेक है, फिर आप even as new cortex भी खेलते हैं इस game के अंदर, जो live चीज़ों को platform बना देता है, तो in short हर character के लिए dedicated चीज़े हैं, जो आपको रहेंगी, and lastly my friends, we also have dingo dial, जो crash के बाद मेरा absolute favorite character है, जो एक तो उसका design बहुत cool है, उसकी story इतनी funny है, और उसका gameplay तो कमाल है, he can hover, he can shoot TNT crates, it's so much fun, फिर डिंगो डायल की अपनी एक अलग से दुनिया है, अपने themed levels है, and this shows के कितनी मेनत और डेडिकेशन से ये game बनाई की है, लाइक ये लोग अराम से assets को reuse करके चाप चुप के game का time निकाल सकते थे, but they actually put work and made dedicated stuff for each character, especially dingo dial, उसका world तो सबसे cool है, more to the goodness, इस game के levels इतने प्यारे है, इतने vibrant है, it's like a treat for your eyes, और सिरफ अच्छे और प्यारे visuals नहीं है, बलके levels की जो quality है, वो भी top tier है, इसमें different dimensions हैं, जिनके अलग अलग levels और हर area की अपनी एक theme है, जैसे एक giant heavy metal wasteland है, कोई futuristic zones होंगे, फिर of course crash हो और कोई chilly ठंडा map नहों जहां पर बरफ ही बरफ हो, ये तो हो नहीं सकता, तो that kind of a place is also here, फिर ये spooky सा musical theme map, with giant drums and skeletons, ओफ यार, कमाल है, seriously, too damn good, हर level एक दूसरे से फरक रखता है, then there is your typical crash style music to go along with everything, classic iconic theme भी है, game के अंदर जो आपको opening में सुनाई देती है, और आपको दबाके nostalgia भी हो जाता है, and about sound step, either crash game makes it all right, कोई बहुत मज़दा music नहीं है, apart from the main theme, ये background scores नहीं है, दर level के जितने होने चाहिए थे, this is something that I felt, area to area, जो level theme का music है, I was expecting it to be a whole lot great, catchy and fun, लेकिन यहां पर य test me, लेकिन मेरा बताना बनता है, अगर तो हम cons की बात करें, तो in all honesty, इस game में कोई बहुत ज़्यादा बड़े cons नहीं है, या कोई बहुत प्राब्लम्स नहीं है, जिनकी मैं बुराई करूं, यहां पर discuss करूं, और बिला वज़ा cons के tab को भरूं, although कुछ चीजे मुझे off लग missions है, 21 आपके flashback levels है, फिर 42 आपके inverted है, तो ऐसे मिला के यह कहीं टोटल 107 levels बनते हैं, this shouldn't have been a thing, इनको बताना चाहे था है शुरू से के core levels हमें 47 ही में, 60 डॉलर्स की यह triple A game है, आपको quality तो मिल रही है, लेकिन quantity not so much, at least base game में 65 से 75 levels होते हैं, ताकि यह एक या दो घेंटे साइट पे हैं, हलके से sluggish साइट पे हैं, बलके I would rephrase it by saying, कि जरा off-site पर लगें मुझे, making this a bit too difficult at times, यह कौन जैसे हैं कि they are not super big, यह ऐसी चीज़ है जो आपका fun totally ruin कर देते हैं, या आपका experience खराब कर देते हैं, या game का मज़ा suck out कर लेते हैं, ऐसा नहीं है, इसा नहीं है, लेकिन बाद में आ गए थे, तो अगर यहां पे भी आ गए तो वो सही नहीं होगा, Crash 4 इन्होंने बहुत अच्छी बनाई है, बहुत enjoyable बनाई है, classic Crash Bandicoot के essence को रखके इन्होंने game को design किया, safe play भी था, and honestly, जैसी pace और track history अच्छी चल रही गे याना, Toys for Bob developers की, अब मैं जाऊं game, Crash Bandicoot के अंदर हमारे पास battle mode है, जो basically two to four plates का mode है, इधर crates से हम high score combos कर सकते हैं, या checkpoint races में आपस के अंदर face off कर सकते हैं, so with all of this said, my friends, अब बारी आती है वर्डट की, हमारे पास है एक funny story, cute lighthearted cutscenes है, gameplay में मजए के नए additions है, true to the franchise, gameplay और ऐसा overall design है, जो series को बड़े पहरे तरीके cases justice करता है, हाँ, story mode lengthwise short था, it should have been a little longer, core side पे game weak रही है, और controls, they felt slightly off, but the rest of the game kicks, but all the way back, Crash 4 It's About Time is an 8 out of 10 game, which I totally recommend, it's great fun, way too good, लेकिन 60 dollars पे अभी आपने नहीं लेनी, आप wait करें for a good, से लिए ideal purchase होगी 30 or 40 dollars पर, और अगर 25 की कभी हो जाए, वो the best scene हो जागा, so in short, Crash Bandicoot 4 It's About Time, वाक series को justice टेती है, and this is a great great continuation to our beloved Crash Bandicoot, अच्छी गेम मज़ेदार है, इसको बहुत मज़ा होगा, आपको बहुत जादन नोस्टेल्जिया भी होगा, और जो long term running players है, franchise के, वो इसको बहुत जादने enjoy करेंगे, also जो newcomers है, वो भी इदर से start कर सकते हैं, they'll also have a fun time, so my friends, ये था हमारा आज का review, Crash Bandicoot 4, It's About Time का, played on the PlayStation 4, I hope you guys enjoyed this video, अगर पसंद आये, review पसंद आया, so let me know in the comment section down below, agree करते हैं, disagree करते हैं, I wanna hear it all from you in the comments as well, 2Sweet Show को ऐसी support करते रहें, YouTube पर 2Sweet Show को प्लीज जा कर सब्सक्राइब करें, because I'm trying to shift away from Facebook, और अगर आप आप मज़े अपनी support दिखाएंगे, YouTube च